नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे चैनल Vedic Astrology पर बहुत बहुत स्वागत है। और आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कुंभ लगन के लिए जो अगस्त 2019 का महीना है वो कैसा रहेगा। अब आप इस वीडियो को लगन के अनुसार और राशि के अनुसार दोनों ही प्रकार से देख सकते हैं, लेकिन अगर आप इसको लगन के अनुसार देखते हैं, यानी कि आपके फर्स्ट हाउस में 11 नंबर यहाँ लिखे हुए हैं, तो आप इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखिए। और अगर आपकी कुंभ राशि है तो भी आप इस वीडियो को देख सकते हैं, लेकिन जो लगन के अनुसार जो प्रेडिक्शन होगी वो ज़्यादा सटीक होगी। तो इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखिए, जिससे आपको अगस्त माह का पूरा पता चल जाएगा कि आपके साथ क्या-क्या घटित होने वाला है। इसके अलावा यहाँ हम बात करेंगे जो अलग-अलग जो हाउसेज हैं उनके लॉर्ड कहाँ से संबंध बना रहे हैं, कौन से हाउस में उनकी प्लेसमेंट बनेगी अगस्त के दौरान। इसके अलावा जो कुछ एस्पेक्ट हैं, जो कुछ दृष्टियां हैं, उनकी भी बात इस वीडियो में हम करेंगे। सबसे पहले यहाँ बात करते हैं जो अगस्त माह के दौरान राशि परिवर्तन हो रहे हैं। कुछ ग्रह राशि परिवर्तन करेंगे और कुछ ग्रह जो पहले जिस राशि में थे उसी राशि में रहने वाले हैं। तो सबसे पहले यहाँ बात करते हैं सूर्य की। सूर्य 17 जुलाई से 17 अगस्त तक कर्क में रहेंगे, फिर 17 अगस्त से 17 सितंबर तक सिंह राशि में चले जाएंगे। इसके अलावा मंगल, मंगल की बात करें तो मंगल 9 अगस्त से 25 सितंबर तक सिंह में रहेंगे। बुध 30 जुलाई से 3 अगस्त तक मिथुन में रहेंगे और 3 अगस्त से 26 अगस्त तक कर्क में रहेंगे। इसके अलावा शुक्र, शुक्र 23 जुलाई से 16 अगस्त तक कर्क में रहेंगे, 16 अगस्त से 10 सितंबर तक सिंह राशि में चले जाएंगे। इसके अलावा गुरु की बात करें तो गुरु रहेंगे वृश्चिक में, राहु रहेंगे मिथुन में और शनि, शनि धनु में रहेंगे और केतु भी धनु में रहेंगे। तो इस तरह का कुछ जो गोचरीय व्यवस्था है वो रहेगी अगस्त माह के दौरान। अब यहाँ हम बात करते हैं सबसे पहले आपके फर्स्ट लॉर्ड की। आपके फर्स्ट लॉर्ड बनते हैं शनि, और शनि आपके लाभ भाव में, फर्स्ट लॉर्ड का लाभ भाव में होना काफ़ी अच्छा माना जाएगा यहाँ पर। और लेकिन आपके बारहवें लॉर्ड भी शनि हैं, तो कुछ ना कुछ आपको जो है इस भाव के जो रिजल्ट हैं उनसे एक सेटिस्फेक्शन नहीं रहेगा। और केतु यहाँ पर हैं, केतु जिस भाव में होते हैं उस भाव से संबंधित कुछ डिससेटिस्फेक्शन देते हैं, कुछ असंतुष्टि निश्चित रूप से देते हैं। तो यहाँ पर आपको जो इलेवेंथ हाउस है उससे संबंधित आपको जो भी रिजल्ट मिलेंगे वो आपको असंतुष्टि देंगे। आपको जो लाभ होंगे उनसे आप संतुष्ट नहीं होंगे। आपको जो भी, जो कुछ भी बिना मेहनत के जो कुछ प्राप्त होने वाला है उसमें कुछ कमियां रह सकती हैं, या आपको ऐसा लगेगा कि इसमें कुछ कमी है और आप उससे असंतुष्ट हो सकते हैं। आगे बात करते हैं यहाँ पर आपके जो बारहवें लॉर्ड यहाँ शनि बन रहे हैं तो बारहवें लॉर्ड की वजह से हो सकता है कि एक जो संन्यासी जैसा, यानी आपके पास सब कुछ होते हुए भी आप कुछ ऐसे विचार आए, मतलब आपके पास सुख सुविधाएं होते हुए भी आप ऐसा सोचेंगे कि जो है सुख सुविधाएं उनका आप यूज नहीं करेंगे। यहाँ पर अगली बात करते हैं अब सेकंड लॉर्ड के बारे में। आपके सेकंड लॉर्ड बनते हैं गुरु, और यहाँ पर गुरु आ रहे हैं आपके टेंथ हाउस में। ये काफ़ी अच्छा प्लेसमेंट है। सेकंड लॉर्ड आपकी स्पीच का है और सेकंड लॉर्ड का संबंध है, सेकंड हाउस का संबंध है आपके जो आपका जमा धन है उसके लिए, और ये जो गुरु का टेंथ हाउस में गोचर है ये आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा, क्योंकि टेंथ हाउस आप कहीं ना कहीं as a teacher, as a guru कहीं ना कहीं इस दौरान काम कर सकते हैं और आपके पास पैसा काफ़ी आएगा, या कुछ धार्मिक कार्य, कुछ धर्म से जुड़ा हुआ कार्य ऐसा भी आप कर सकते हैं। तो इनसे आपको काफ़ी पैसा मिलेगा और आपके लगन लॉर्ड का लाभ भाव में जाना भी आपको पॉजिटिव रिजल्ट देगा। तो बारहवें भाव के जो रिजल्ट हैं उनमें भी, जो बैड रिजल्ट हैं उनमें भी थोड़ी बहुत कमी यहाँ पर आएगी। इसके अलावा अगर बात करें तो आपके इलेवेंथ हाउस के लॉर्ड, आपके इलेवेंथ हाउस के लॉर्ड गुरु बनते हैं। इलेवेंथ हाउस के लॉर्ड गुरु बनने से यहाँ पर आपको काफ़ी अच्छे रिजल्ट इस हाउस के मिलेंगे। शनि और केतु के होते हुए भी आपको ग्यारहवें जो भाव है इसके काफ़ी अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। आपके कार्य की प्रशंसा होगी और आपके जो बॉस हैं वो आपसे खुश रहेंगे, आपके कार्य की वो प्रशंसा करेंगे और आपको काफ़ी सारे जो उपहार हैं उनकी तरफ से मिल सकते हैं। आपको किसी गवर्नमेंट संस्था की ओर से कुछ उपहार मिल सकते हैं, सराहना मिल सकती है और प्रोफेशनल लाइफ में आप एक ऊंचे पद पे होंगे, काफ़ी ऊंचे पद पे आप प्रोफेशनल लाइफ में पहुंच सकते हैं। इसके अलावा यहाँ बात करते हैं आपके थर्ड लॉर्ड की। थर्ड लॉर्ड आपके बनते हैं मंगल, और मंगल सेवन्थ हाउस में आ जाते हैं और मंगल आपके टेंथ के लॉर्ड भी हैं। तो मंगल का संबंध यहाँ पर सेवन्थ हाउस और फिर आपके टेंथ हाउस से है। कहीं ना कहीं जब थर्ड लॉर्ड का संबंध यहाँ से आता है सेवन्थ लॉर्ड से, तो ये पत्नी के साथ या आपका कुछ बिजनेस पार्टनर्स जो हैं आपके वहाँ पर उनके साथ कुछ ना कुछ आपका जो है कम्युनिकेशन से रिलेटेड और आपका कुछ बनता है कम्युनिकेशन, और फिर आपका जो कुछ भी जो आपका एक स्टेमिना है, फिजिकल स्टेमिना, उससे रिलेटेड कुछ ना कुछ बनता है। तो यहाँ पर जब भी थर्ड हाउस से संबंध आता है आपके यहाँ पर सेवन्थ हाउस का, तो आप कहीं ना कहीं ज़्यादा एक सेक्सुअल हो सकते हैं, काम वासना आपकी बढ़ सकती है। इसके अलावा जो प्रोफेशनल लाइफ है उसके लाभ आपको काफ़ी अच्छे मिलेंगे यहाँ पर। और थोड़ा सा जो मंगल की जो प्लेसमेंट है वो सेवन्थ हाउस में आने की वजह से कुछ आपके रिश्तों में गर्माहट रह सकती है आपके बिजनेस पार्टनर्स के साथ, और आपके जो हैं यहाँ पर लाइफ पार्टनर के साथ भी कुछ रिश्तों में थोड़ा बहुत गर्माहट देखी जा सकती है, थोड़ा अनबन देखी जा सकती है। हालांकि मंगल अपनी मित्र राशि सिंह में है यहाँ पर, तो इतना जो है बैड रिजल्ट यहाँ से नहीं देंगे। और जब मंगल आपके सेवन्थ सेवन्थ हाउस से फर्स्ट हाउस पे एस्पेक्ट करते हैं, जब सीधी दृष्टि डालते हैं, तो आपको कहीं ना कहीं थोड़ा ऊर्जावान बना देते हैं, आपको काफ़ी एनर्जी मिलती है, फिजिकली आपको काफ़ी एनर्जी मिलती है, आप क्रियाशील बनेंगे, बहुत ज़्यादा क्रियाशील बनेंगे। और यहाँ पर ये शनि की राशि है आपकी, कुंभ जो राशि है वो शनि की राशि है, कुंभ लगन शनि के द्वारा रिप्रेजेंट होता है, तो आप थोड़े आलसी टाइप हो सकते हैं। तो यहाँ पर जो मंगल का आना आपके लिए शारीरिक जो शक्ति है उसके लिए काफ़ी पॉजिटिव रहेगा और ये आपको काफ़ी पावर देगा, काफ़ी एनर्जी देगा अपने वर्क के लिए, एक अच्छा आपको फिजिकल स्टेचू स्टेचर देगा, स्ट्रक्चर काफ़ी अच्छा होगा आपका। और यहाँ पर आगे बात करें तो आपके जो फोर्थ लॉर्ड हैं, फोर्थ लॉर्ड आपके बनते हैं शुक्र, और शुक्र आपके आ गए हैं सिक्स्थ हाउस में। ये सूर्य और बुध के साथ होने से काफ़ी अच्छा रिजल्ट यहाँ देंगे और अपनी मित्र राशि में होने की वजह से भी। लेकिन यहाँ पर जो है कुछ ना कुछ आपके फैमिली में, क्योंकि ये सिक्स्थ हाउस है और सिक्स्थ हाउस में इस तरह का योग बन रहा है कि आपको कुछ वाद विवाद हो सकता है, कुछ पहले का विवाद है तो वो वापस उठ सकता है, आपको रोग हो सकते हैं, कुछ ना कुछ किसी सदस्य को, आपको नहीं तो किसी घर के किसी सदस्य को कुछ ऐसे रोग हो सकते हैं जिनसे आपको जो है हॉस्पिटल में इलाज कराना पड़े और काफ़ी पैसे आपको खर्च करने पड़े। इसके अलावा यहाँ पर गुरु की दृष्टि की वजह से आपको पॉजिटिव रिजल्ट, हालांकि फोर्थ हाउस के पॉजिटिव रिजल्ट्स में वृद्धि हो जाएगी, लेकिन इसके जो लॉर्ड हैं वो सिक्स्थ में आना थोड़ा अच्छा नहीं है। और इसके अलावा आपके ऊपर कुछ कर्ज वगैरह की दिक्कत आ सकती है, लेकिन यहाँ सूर्य और बुध भी शुक्र के साथ हैं तो यहाँ ये पॉजिटिव रिजल्ट देने वाले हैं, काफ़ी अच्छा यहाँ पे योग बन रहा है। अब यहाँ आगे बात करते हैं तो आपके नाइन्थ लॉर्ड बनते हैं शुक्र, और नाइन्थ लॉर्ड की वजह से आपको नाइन्थ लॉर्ड जब भी सिक्स्थ में जाता है तो कहीं ना कहीं आपको लक का सपोर्ट यहाँ से नहीं मिलेगा, लक कहीं ना कहीं आपको सपोर्ट कम मिलेगा और लक का सपोर्ट और आपके जो काम धंधे उसमें मेहनत बढ़ सकती है। इसके अलावा हम बात करें यहाँ पे आपके सेवन्थ लॉर्ड की, सेवन्थ लॉर्ड बनते हैं सूर्य, और सूर्य का सिक्स्थ हाउस में जाना यहाँ पर आपको कुछ मैरिज लाइफ का जो पार्टनर है उसकी तरफ से कुछ दिक्कत दे सकता है और उसके साथ कुछ ना कुछ आपका झगड़ा हो सकता है, काफ़ी वाद विवाद हो सकता है, बढ़ सकता है, वाद विवाद काफ़ी बढ़ सकता है और हो सकता है कि आपका जो लाइफ पार्टनर है वही आपका दुश्मन बन जाए, इस तरह का कुछ हो सकता है। और इसके अलावा अगर बात करें यहाँ पर तो आपके फिफ्थ लॉर्ड, आपके फिफ्थ लॉर्ड की बात करते हैं। आपके फिफ्थ लॉर्ड बनते हैं बुध और बुध आपके सिक्स्थ हाउस में चले गए हैं। फिफ्थ लॉर्ड के अलावा ये आपके एट्थ लॉर्ड भी बनते हैं। तो एट्थ लॉर्ड अब बुध यहाँ पे काफ़ी अच्छा रिजल्ट नहीं दे पाएंगे क्योंकि ये आपके लॉर्ड हैं एट्थ हाउस के और फिफ्थ हाउस के हैं, जहाँ पे राहु भी है और ये सूर्य के साथ हैं यहाँ पे बुध और शुक्र के साथ भी हैं। तो इस वजह से कहीं ना कहीं आपको एट्थ हाउस के रिजल्ट हैं, काफ़ी सारे आपको जो एट्थ हाउस के रिजल्ट्स हैं वो बैड रिजल्ट्स यहाँ से मिलने वाले हैं। और राहु का आपके फिफ्थ हाउस में होना आपको संतान पक्ष की ओर से चिंता का कारण बनेगा और संतान से आपको लाभ नहीं होगा, संतान आपका कहना नहीं मानेगी, ऐसा हो सकता है। इसके अलावा आपकी अगर एजुकेशन है, कहीं ना कहीं हायर एजुकेशन में कुछ आप करना चाहते हैं आगे, तो उसमें भी आपको रुकावटें रहेगी। और पास्ट लाइफ का कुछ अगर बुरा कार्य आपका किया हुआ तो उसके आपको फल ज़रूर यहाँ पे राहु देंगे। इसके अलावा काफ़ी आपको जो है इलेवेंथ हाउस पे राहु की दृष्टि होने से यहाँ पर इलेवेंथ हाउस काफ़ी अच्छा होता है, राहु की बेस्ट प्लेसमेंट मानी जाती है। यहाँ पर आपको कुछ अच्छे लाभ राहु के मिल सकते हैं। हालांकि राहु अपनी उच्च राशि में है यहाँ पे फिफ्थ हाउस में, लेकिन कुछ जो बैड रिजल्ट हैं उनमें थोड़ी कमी आ सकती है, इस वजह से बाकी जो है यहाँ पे कमी आने की संभावना कम ही दिखती है। इसके अलावा यहाँ पर बात करते हैं नेक्स्ट आपके जो भी लॉर्ड हैं, यहाँ पे हमने लगभग सभी की यहाँ बात कर ली है और अब कोई भी हाउस का लॉर्ड है ऐसा बचा नहीं है जिनकी हमने चर्चा नहीं करी है अभी तक। तो अब बात करते हैं कुछ अच्छे एस्पेक्ट की। अच्छे एस्पेक्ट में सबसे पहले देखें तो गुरु का ही देख लेते हैं। गुरु टेंथ हाउस में और आपके फोर्थ हाउस पे सीधी दृष्टि डाल रहे हैं। ये आपको कुछ भूमि का कुछ दे सकते हैं, भूमि का सुख या मकान का सुख, इस तरह से कुछ मिल सकता है। और आपको जो फोर्थ हाउस के रिजल्ट हैं वो अच्छे मिलेंगे, पॉजिटिव रिजल्ट मिलेंगे। लेकिन जो फोर्थ हाउस के लॉर्ड हैं वो कहीं ना कहीं आपके सिक्स्थ में आ रहे हैं, तो ये रिजल्ट्स में कमी करते हैं शुक्र यहाँ पे, और ये आपको काफ़ी थोड़ा नेगेटिव रिजल्ट यहाँ पर दे सकते हैं। इसके अलावा जो गुरु की दृष्टि है वो काफ़ी अच्छी है आपके फोर्थ हाउस पे, बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा, कुछ खुशियाँ आपको मिल सकती हैं अपने परिवार की तरफ से। राहु का फिफ्थ हाउस में आना अच्छा नहीं है और ये संतान की ओर से काफ़ी आपको दिक्कतें दे सकता है। हालांकि उच्च राशि का राहु है, अपनी उच्च राशि में है, तो कुछ नेगेटिव रिजल्ट्स में कहीं ना कहीं कमी हो जाएगी।
इसके अलावा सूर्य, बुध और शुक्र सिक्स्थ हाउस में आना आपको, सूर्य देखिए आपकी आत्मा है और बुध, बुध जो है वो आपकी वाणी का कारक है। यहाँ पर आपको जो आपका डेली वर्क रूटीन है उसमें आपको मेहनत बढ़ाएगा, हालांकि लाभ भी होगा लेकिन आपको मेहनत काफ़ी करनी पड़ेगी। इसके अलावा यहाँ पर आपके कुछ धार्मिक विचार भी रहेंगे और कुछ ऐसे विचार भी आ सकते हैं जो मतलब आपको कुछ दूसरे वर्ल्ड से यानी आउटर वर्ल्ड से जोड़ते हों। तो इस प्रकार का आपका ओवरऑल जो अगस्त 2019 का महीना है वो रहेगा। तो आज की वीडियो में इतना ही। अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं। धन्यवाद। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।